आप सभी को चत्चल कर नमास्ते आज हम अपने सुवह केना से नाशो हरें मूरी के परमते हमने हैं पनी tą धोके कसके कर अब इसमें लंठ डालके हमने पहले शितरा से न चोड़े आप हम साल से इसमी मिलाने जा आम चुल एक चुमच दनिया पाउडर दो चुमच एक और हाफ चुमच लाल मिर्च और नमक अपने स्वादों निसार और थोड़ी से में डालेंगे आज वैन जिसके हमारी पेट में पही रहेंगा आजमा सही रहता है जवैन खाने से हमें सब्सक्राइब कर लेंगे अची तरह से मिक्स अब धिहान रखें कि जब भी आप मूली के पराम्टे बनाते हैं आप पहले अपने आटावगरा लगा के पहले से तयार रखें क्योंकि इसमें नमक डालते के साथ ही मूली पानी और श् प्रेस करके अंजर के तरह बढ़ने के लिए मूली को करें इसमें अपने मूली भरेंगे इसमें अपने मूली भरेंगे अब दवाते हुए इसके अंदर बढ़ने के है जी तरह चराँ तरह में अगलने मूली के आछफ रखते हैंगे अब कर देरें किस्ली ना चालू करें कि हमने अपना पराम्टा बेले आप हमते से अपने तवी पड़ेंगे और जिद्ध आप सब्सक्राइब जब तक हमारा पहला पराम्टा बन रहा है इस तरह हम अपने दूसरे पराम्टे के लिए लिए आच्टे में मूली भर लेंगे आप पराम्टा एक तरफ से शिख गया आप हम इसमें लगाएंगे अपना तेल और इसे जीरी गास पर सीखेंगे पराम्टा रहा है नहीं की हमारा पराम्टा चेखेंगें आप एक क्यों प्लाइब कर देए-पराम्टा बन यहां हमारा पराम्टा चुका है और दूसरे पराम्टा डालेंगे इसे भिए मिगास पर शेख लेंगे हम ने प्राम्टा भी सेख लिया है दोने तरफ तेर लबाते हुए हम सेखे चलेंगे चाहिए कि नारों पर चुछ तरह सेखे कि इस वार किनारी कच्छे रह जाते हैं अब आपको मेरे प्राम्टे बनके तयार है अब हम की गड़ेंगे प्लेटिंग है हमारे मूरी की प्राम्टे बनके तयार है अगर आपको मेरे मूरी की प्राम्टे बनाने का तरीका अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए गधनेवाद